करनाडगा में कुछ सरपसंद लोग हराय दिन हिंदू मुस्लिम के बीज जहर घोल भाईचारगी को खतम करने की शाधिस कर रहे हैं दरगा का औरू सोया मंदिर का मेला गंगा जमना तहजीब के चलते हिंदू मुस्लिम हमेशा साथ मिलकर खुशियां बारते देखे गए हैं लेकिन करनाडगा के मैंगलूर और दिगर शहरों में मंदिर के मेले में मुसल्मानों को दुकान लगाने से रोका जा रहा है मंदिर के बाहर पोस्टर लगाए गए हैं इस मेले में कोई मुसल्मान दुकान नहीं लगाएगा दरासल ये VHP और बजरंग डल तंजीमों के लोग हैं जो मौझूदा हुकूमत के इशारों पर धरम के नाम पर हिंदू-मुसलिम के बीच नफरत फैला कर धार्मिक वोर्ड बैंक बढ़ाना चाते हैं कुछ दिन पहले आप सोभी ने देखा किस तरहा गुलवर्गा डिस्टिक में मौझूद अलन की दरगा में BJP MP MLA जबरदस्ति घुस कर पुजा करते देखे गए हैं और दूसरे तरफ मुसल्मानों को साल में एक मरतबा मंदीर के अंदर कारोबार करने से भी रोका जा रहा है मंदिर के मेले में मुसल्मानों को कारोबार करने पर लगी रोग पर गुलबरगा शहर से आवल इंडिया मजलिस अत्यादुलमस्लिमिन गुलबरगा डिस्टिक्यूत प्रिसीडंट अजीम शेक ने नाराज़ की जाहिर की है अजीम शेक ने कहा तुम मुसलमानों को परेशान कर, नफरतें बढ़ाओ, हम इंदों को गले लगा कर महबच फैलाएंगे Assalamualaikum दोस्तों आदाब उसूलों पर अगर आ चाये तो टक्राना जरूरी है उसूलों पर अगर आ चाये तो टक्राना जरूरी है जिन्दा हो तो जिन्दा नजर आना जरूरी है करना टका के अंदर अभी हिजाब का मसला ठंडा ही नहीं हुआ था फिर से ये फिरका परस ताखते हिंदू-मुस्लिम को अलग करने की पॉलिसी कि हिंदू मुस्लिम को लड़ाने की डिवाइट करने की जो इनकी सियासी रोटी सेगने की जो इनकी पॉलिसी है यह फिर से लोगों के बीच में इंतिशार पैदा करने के लिए आये हैं अब हुआ यह है कि मैंगलूर के अंदर जो मंदिरों में घैर हिंदू भाई जो मुस्ल मैंगलूर के अंदर मंगला देवी मंदिर में वहीं पर दुर्गा परमेश्वरी मंदिर में इन दोनों मंदिरों के बाहर बैनर लगाए गये हैं जहां पर घैर हिंदू को अंदर आने नहीं दिया जाएगा उन्हें कारोबार करने नहीं दिया जाएगा थोड़े दिन पहल टंडर अपने नाम कर लिया तो करनाटगा के अंदर जो ये RSS और BJP वाले जो डिवाइट करकर जो समझ रहे हैं आने वाले जो आट नो मैनों में अलेक्षन है वो लोग अलेक्षन जीच जाएंगे पर करनाटगा के अंदर आज भी सेकुलर हिंदू बाई जिन्दा है आज भी सेकुलर मुसलमान जिन्दा है हम अपनी जानिब से तमाम अपने खैर मुसलमें भाईयों को हमारे कॉंप्लेक्स में हमारे बजारों में हमारे दरगाओं में हमारे मेलों में खुली तोर पर दावत देते हैं आप आ लख्लोन पर पानी फिरना वां की एक ये दिनों को हमेरे बच्शों का भविष्व ग्रम अच्छा चाते हैं हम चाते हैं कि करनाड़ा के अंदर प्यार मौबत बरकरार रहे एकता भाई चारा रहे सब मिल जुल कर रहे तो इन फिरकापरेश ताकतों को मूत और जवाब देना है भाईयों मैं मौम्मद अजीम शेक कुल हिंद मजलिस इत्याद मुस्लिमीन की जानिब से कमाम अपने सेकुलर हिंदू भाईयों से इस वीडियो के तरू गजारिश करता हूं कि आप इन लोगों के बातों में ना आए आप जो हमेशा भाई चारगी का सबूत देते रहे हैं उसी पे बर कश्मीर फाइल जो मूवी आई उसमें जिस तरीके के सीन्स बताये गए हैं हमारे हिंदू भाईयों को दिलों को तकलीफ देना उन्हें मेंटली प्रेशर उन पे बनाना इस तरीके का उनका माइंड सेट करना इस तरीके की सियातत चल रही है तो मैं श्रीमा नरेंदर मोदी जी से कहना चाता हूँ कि आप उन डिरेक्टर से कहिए कि गुजराच फाइल्स बनाई जाए और भी बहुत सारे इस तरीके के वाकिये मुसल्मानों के साथ जास्ती की गई है वो उस पे मूवी बनाई जाए और खास तोर पे मीडिया दलाल मीडिया के ओपर एक मूवी बना जाए कि इन फिरकपरस ताकतों के बातों में आप मत आईये हम जो हमेशा सालों से एक साथ एक जुट होकर हिंदू-मुसलिम भाई-भाई होकर जिस तरीके से खंदा भाग खंदा लगा कर चले हैं आने वाले दिनों में भी उसी तरीके से चलने की जरूरत है मैं पॉलिस ड जेलों में भरने का काम किया है आप में अकर दम है आप में अकर गर्स है तो ऐसे लोगों को आप जेल में डालिये पर इन लोगों का ठिकाना जेल है इन पर कारवाई कीजिए दलाली बन कीजिए बेकसूर लोगों को जेल में डालना बन कीजिए जो लोग जहर खोल रहे हैं जो लोग डिवाइट करकर अपनी रोटी से करें हैं जो लोग समझते हैं ऐसा करने से वो लोग जीत जाएंगे पर ऐसा होने वाला नहीं हम ऐसा हरगी सोने नहीं देंगे हम लोगों के बीच जाएंगे आप नफरत बढ़ाईए हम प्यार बढ़ाने का काम करेंगे हम लोगों को एक करने का काम करेंगे हम लोगों को जोड़ने का काम करेंगे इंशाल्ला आकरी में एक शेयर कहें कि अपनी बात को खतम करता हूँ सरपरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बादुए कातिल में है